तो भाई लोगों welcome और स्वागत है आपका हमारे सस्ते से यूट्यूब चैनल के सस्ते से गेम प्ले वीडियो में। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे कि आप लोग जानते हो अपना सीज़न 15 का जो विनर पासेस हैं वो अपने आ चुके हैं pubg mobile lite में, और कई लोगों ने इन्हें परचेस कर भी लिए होंगे और कई लोग इसे परचेस करने की सोच रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि सीज़न 15 का विनर पासेस आप लोगों को परचेस करने चाहिए या फिर जो रॉयल पासेस आते हैं pubg में वो आप लोगों को परचेस करने चाहिए या नहीं करने चाहिए, वही सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोगों को अपने भाई का एक छोटा सा काम करना है, इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक बिना स्किप करे ज़रूर देखना है। तो अब ज़्यादा बकैती न करते हुए चलते हैं सीधा वीडियो की ओर। ए चचा इंट्रो तो लगाओ ज़रा।
तो कैसे हैं आप लोग?
Keep it real.
तो जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया कि अपना सीज़न 15 का जो बिना पासेस है वो आ चुके हैं pubg mobile lite में, और कई लोगों ने इसे परचेस कर लिए हैं और कई लोग इसे परचेस करने की सोच रहे हैं। तो मेरा एक क्वेश्चन है उन लोगों से जिन्होंने सीज़न 15 के जो बिना पासेस हैं वो परचेस कर लिए हैं या फिर जो बिना पास बिना पासेस पहले से ही परचेस करते आ रहे हैं, उनसे एक क्वेश्चन है, भाई आप लोगों को ऐसा क्या मिल जाता है जो आप इतने सारे पैसे खर्च करके या फिर बीसी खर्च करके बिना पासेस खरीदते हो। जानता हूँ आप लोगों को बहुत सारे स्किन्स मिल जाती होंगी, गन की स्किन्स मिल जाती होगी, हेलमेट की स्किन्स मिल जाती होगी, या फिर बहुत सारे आउटफिट मिल जाते होंगे, बहुत सारी ड्रेस मिल जाते होंगी, और तो और आपका प्लेन पे सबसे पहला नाम आता होगा। तो क्या आप लोगों ने कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया? नहीं ना। अब यहाँ पे कुछ बंदे ये भी सोचते हैं कि भाई मैंने अब तो 100 तक आरपी खरीद ली है, फिर 30 तक डब्ल्यूपी खरीद ली है, तो अब प्लेन पे जो है मेरा ही नाम आया करेगा सबसे पहले। तो मैं उन लोगों को बता दूं भाई आपने ये बहुत बड़ी गलत फहमी पाल रखी है, क्योंकि जो आरपी या फिर डब्ल्यूपी आपने खरीदी है वही दूसरे बंदे ने खरीदी है, तो आपका भी नाम आ सकता है प्लेन पर और उस बंदे का भी नाम आ सकता है। तो ये गलत फहमी आप छोड़ दो कि आपका ही नाम आएगा प्लेन पर सबसे पहले। अब जिन लोगों को पता नहीं कि आरपी और डब्ल्यूपी क्या होता है, मैं उन लोगों को बता दूं, आरपी यानी कि रॉयल पासेस वो होता है अपना 100 तक pubg मोबाइल में, और जो डब्ल्यूपी है वो होता है विनर पासेस 30 तक, वो होता है अपना pubg lite. अब चलते हैं क्रेट ओपनिंग की तरफ, जहाँ पे आपको कोई आउटफिट या फिर कोई गन की स्किन दी जाती है जिसके लिए आप वो क्रेट ओपनिंग करते हो। मान लो आपको इस बार क्रेट ओपनिंग में AWM की स्किन मिलने वाली है, तो आप लोग करते क्या हो कि सबसे पहले रुपए से बीसी खरीदते हो, तब कहीं जाके आप क्रेट को ओपनिंग करते हो, और वो क्रेट आपके लक पे डिपेंड करता है कि आपको वो स्किन मिलेगी या नहीं मिलेगी। बाई चांस आपका लक ख़राब हुआ तो आपने जितने भी पैसे लगाए होंगे, हाँ भाई मैं इसे पैसे बोलूँगा क्योंकि आप पैसों से बीसी खरीदते हो तब कहीं जाके आप क्रेट को ओपनिंग करते हो। हाँ, तो आपने जितने भी पैसे लगाए होंगे उस स्किन को ख़रीदने के लिए वो सारे के सारे बर्बाद हो जाएंगे। तो हम ऐसी चीज़ ट्राई ही क्यों करें जो हमारे लक पे डिपेंड करती हो। अब मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ, जो अपने मॉर्टल भैया हैं उन्होंने पचास हज़ार यूसी खर्च करके एक स्किन खरीदी है, वो भी AWM की। मतलब AWM की एक स्किन पाने के लिए उन्होंने पचास हज़ार खर्च कर दिए। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके चेकआउट कर सकते हो। अब चलते हैं Winner Pass की तरफ। कई लोगों ने इसे परचेस कर लिया होगा तो उन्हें बहुत सारी स्किन्स मिली होंगी, बहुत सारे आउटफिट मिले होंगे या फिर बहुत सारी ड्रेस मिली होंगी। तो क्या pubg मोबाइल या फिर pubg lite वाले आपके घर पे देने आते हैं वो ड्रेस कि आपने ये लक ट्राई किया था या फिर क्रेट ओपनिंग करी थी या फिर बिना पासेस परचेस किया था तो आपको ये आउटफिट या फिर ये स्किन मिली है तो आप लोग ये रख लो। ऐसा नहीं, अगर ऐसा होता तो मैं ये वाली वीडियो आप लोगों के लिए क्यों लेके आता, बल्कि मैं खुद ये वाले बिना पासेस खरीदता और बहुत सारी ड्रेस पहनता, बट ऐसा कुछ नहीं होता है ना। अब चलते हैं pubg बैन की तरफ। अब आप लोग बोलोगे कि भाई कहीं तो बिना पासेस की बात कर रहा है, कहीं तो क्रेट ओपनिंग की बात कर रहा है और अब तो pubg बैन की बात कर रहा है और तेरा टॉपिक है कि बिना पासेस को खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सारी बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। तो अब बात करते हैं pubg बैन के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता है कि कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ आई थी जिसमें अपनी जो गवर्नमेंट है वो 47 और चाइनीज़ ऐप को बैन करने के बारे में सोच रही है, जिसमें कि pubg भी है। बट मैं आप लोगों को बता दूं कि अभी एक दो दिन पहले pubg मोबाइल और pubg lite में कुछ अपडेट्स आए थे और pubg मोबाइल और pubg lite वालों ने अपनी प्राइवेसी और सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी चेंजेस किए हैं। तो हो सकता है कि pubg मोबाइल और pubg lite बैन ना हो, और मैं तो नहीं चाहता कि भाई pubg मोबाइल और pubg lite बैन ना हो, मतलब दोनों ही बैन ना हो। आप लोगों को तो पता ही होगा कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उन्होंने जो pubg गेम है उसको पूरी तरीके से बैन कर दिया है। अब वहाँ के लोग pubg को नहीं खेलते। अब आप ही लोग सोचो, उन लोगों ने जो pubg में बिना पासेस खरीदे होंगे, बहुत सारी क्रेट ओपनिंग करी होंगी, बहुत सारी स्किन्स खरीदने के लिए जो पैसे लगाए होंगे वो सारे के सारे बर्बाद ही तो हो गए ना। वही चीज़ आप अपने इंडिया में ले लो, अगर इंडिया में pubg बैन हो गया, मैं नहीं चाहता कि pubg इंडिया में बैन हो, बट सोच लो कि अगर इंडिया में pubg बैन हो गया तो जिन लोगों ने बिना पासेस खरीदे होंगे, जिन लोगों ने स्किन्स खरीदे होंगे, जिन्होंने क्रेट ओपनिंग करी होंगी, वो सारे के सारे बर्बादी तो हो जाएंगे ना। और इन सारी चीज़ों को ख़रीदने के लिए जितना पैसा लगाया होगा ना वो सारा का सारा बर्बादी तो होगा ना। अब आप लोगों को एक केस तो याद होगा कि पंजाब में एक लड़के ने अपने पापा के बैंक अकाउंट से 16 लाख रुपए खर्च कर दिए, वो भी pubg की यूसी और बहुत सारी गन्स की स्किन को पाने के लिए। भाई 16 लाख रुपए भाई मायने रखते हैं। अब वो यही 16 लाख रुपए किसी गरीब को दे देता या फिर किसी गरीब की हेल्प कर देता तो वो उन गरीबों की कितनी दुआ लगती उस बंदे को। बट उसने ऐसा नहीं किया, उसने अपने आप को अल्ट्रा लेजेंड दिखाने के लिए या फिर अल्ट्रा प्रो दिखाने के लिए उसने अपने पापा के 16 लाख रुपए बर्बाद कर दिए, वो भी pubg की यूसी या फिर स्किन्स पाने के लिए। अब आप लोग बोलोगे कि बहुत सारे गेमिंग यूट्यूबर भी तो हैं, वो भी तो बहुत सारे यूसी खरीदते हैं, बहुत सारी गन की स्किन खरीदते हैं या फिर बहुत सारी क्रेट ओपनिंग करते हैं, तो वो क्या सब पागल है? तो भाई लोग मैं आप लोग को बता दूँ, उन्होंने उस गेम से बहुत कुछ कमा लिया है, तब कहीं जाके वो रॉयल पासेस या फिर बिना पासेस खरीदते हैं। ऐसा तो हुआ नहीं होगा कि जब गेम आया होगा तो जो भी यूट्यूबर हैं उन्होंने सबसे पहले यूसी खरीद ली होगी या फिर बिना पासेस खरीद लिए होंगे, ऐसा नहीं हुआ होगा ना। उन्होंने सबसे पहले वो गेम खेला होगा, फिर उससे कमाना स्टार्ट किया होगा, तब कहीं जाके वो उस गेम पे खर्चा कर रहे हैं।
तो भाई
लोगों बात को समझा करो यार, ये बिना पासेस और Royal Pass मत खरीदा करो। अगर आपको ख़रीदनी ही है ना तो पहले सबसे पहले आप अपने पेरेंट्स को कन्विंस करो कि मैं ये बिना पासेस ख़रीद लूँ कि नहीं ख़रीद लूँ। अगर वो मान जाते हैं तो भाई आप आसानी से ख़रीद सकते हो भाई, कोई दिक्कत की बात ही नहीं। अगर भाई मैं अपनी बताऊँ तो अगर मैंने अपने घर वालों से यूसी या फिर Royal Pass खरीदने के लिए पैसे मांगे ना तो भाई मेरे घर वाले सबसे पहले मेरी खाल उधेड़ के धूप में सूखने को डाल देंगे और एक हफ्ते तक उसी खाल से मेरे घर पर पोछा होगा। तो भाई लोगों समझा करो यार, मत खरीदा करो। अगर आपके पेरेंट्स ये चीज़ खरीदने के लिए मान जाते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट मैं अपनी तरफ से बताऊँ भाई ये चीज़ें मत खरीदा करो। अगर आप लोग ये चीज़ें खरीदते हो तो भाई आपको कुछ पल की खुशी मिल सकती है, बट ये लाइफ टाइम की मतलब लाइफ टाइम तक साथ नहीं दे सकती है। तो भाई इन चीज़ों को मत खरीदा करो। मैं तो बोल रहा हूँ भाई गेमिंग की ए टू जेड कोई भी चीज़ हो भाई उसे परचेस मत किया करो। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और मैंने समझाने में पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। अगर समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अगर नहीं समझ में आई तो ऑफकोर्स डिसलाइक ज़रूर कर देना, बट लाइक और डिसलाइक ज़रूर कर। इस वीडियो को बनाने में भाई काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी थी, तो अपने भाई का चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।